हलो फ्रेंज वेलकम टू माई चैनल ये वीडियो अबेकस क्लासिस की इंटोड़क्शन वीडियो है इस सीरीज में मैं आपको अबेकस पर कल्कुलेशन करना सिखाऊंगी बिल्कुल बेसिक कल्कुलेशन से लेके स्टेप बाई स्टेप आपको एडवांस कल्कुलेशन तक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि अबेकस होता क्या है अबेकस हमारा वो मैथेमेटिकल डिवाइस होते है इस तरीके का फ्रेम होता है जिस पर हम मैथ की बेसिक कल्कुलेशन करते हैं जैसे के अडिशन होगा सब्ट वित् हैं द्वाइक, इस पर हम बेसिक कल्कुलेशन से लेके आएडिशन सब्टक्शन से लेके क्यूब roof and square root तक भी निकाल सकते हैं एक अबेकस यह है यह जो है दैनी सब्टकर से तो एक colorful rainbow type Dennis Abacus जो है छोटे बचों के लिए ज़ादा यूज होता है यह हमारा Chinese Swampan Abacus इसमें जो है डिफ्रेंज जैपैनिस और सोरवन Abacus में जो डिफ्रेंज है टू बीट्स का इसमें जो है अपर टू बीट्स रहती है और lower beats जो है हमारी 5 रहती है तो यह उसमें जैपैनिस और चैनिस में डिफ्रेंज है यह जो है आपका Russian Scotty Abacus है यह जो है कुछ-कुछ Dennis Abacus से resemble करता है यह है हमारे Rekanric Abacus यह जो है Dennis Abacus का simplified version है इसमें केवल 2 horizontal road रहती है और हर एक में 10 beats रहती है तो यह तो थी Abacus की types अब हम Abacus के parts के बारे में बात कर लेते हैं Abacus के parts के बात हम इस Japanese Soroban Abacus पर करेंगे क्योंकि आपके Abacus की classes जो है मैं इस Japanese Soroban Abacus पर ही लूँगी यह देखे यह जो है यह Abacus का है frame इसको हम बोलते है frame यह क्या है? frame हो गया हमारा यह जो हमारी रहते हैं इनको हम बोलते हैं Upper Beards यह हमारी होती है Lower Beards Upper Beards Lower Beards और यह जो बीच में आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं Bar और Beam भी बोल देते हैं 17 road का इया Abacus है और यह जो आपकी mid road है मिंस mid point है इसको हम बोलते हैं Unit road जैसे हमारे जो numbers में places होते हैं unit means ones, tens, hundred, thousand तो वो हम start करेंगे यहां से mid से, यह हमारी unit road है यह हमारी tens road है यह hundred, thousand इस तरीके से हम हमारी जो calculations करेंगे left के side करेंगे unit road से start करके यह हमारी upper beats है तो इसको हम upper deck बोल देते हैं अब तक हमने क्या सिखा कि अबेकस क्या होता है कितने इसकी टाइपस होती हैं अबेकस के कौन से पार्ट होते हैं अब मैं आपको बताती हूँ कि अबेकस पर हम calculation कैसे करेंगे तो देखें अबेकस पर calculation करते हैं हमें एक बात का धान रखना है कि हमें जो है इस तरीके से करनी ह means ये finger and thumb use करना है आपको इस तरीके से means अगर bead आपको नीचे करनी है तो ये finger और beads आपको उपर करनी है तो thumb का use करेंगे और मालो इस तरीके से आपकी beads है आपको जो है abecus को reset करना है तो वो कैसे करेंगे आपको इस finger and thumb का ही use करना है इस तरीके से आपको जो है ऐसे करके इसको reset करना है तो friends इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में हम सीखेंगे कि अब एकस पर हम simple addition and subtraction calculation कैसे करते हैं I hope कि वीडियो आपके लिए useful रही होगी वीडियो को please like, comment and share करना मत भूलना मिलते हैं अगली नई useful वीडियो में तब तक के लिए बाबाई, take care, thank you